नमस्कार है दोस्तों चतिसगर न्यूज अपडेट में तो आएए जानते हैं आज की प्रमुक बड़ी खबरों को फटाफट तो वीडियो में अंतक बने रहना दोस्तों तो पहली बड़ी खबर है पुलिस ने तीन अंतराजिय बाइक चोरों को धर दबोचा है ये तीनों चोर चतिसगर से बाइक चुरा कर उडिसा में बैंच देते थे पुलिस ने मुख्बिर की सूचना पर त्वरित कारवाई करते हुए उडिसा के कुंदई, राएघर, उमरकोट में तीन दिनों तक कैंप कर घेराबंदी कर चोरों को पकड़ लिया वहीं आरोपियों के निशानदेही पर पुलिस ने उक्तक्षेत्र से लगभग 20 लाख रूपे की चोरी के कुल 35 बाइक बरामत किये दरसल कोंडा गाउं जिले में लगातार बाइक चोरी की शिकायत आ रही थी इस पर पुलिस अधीक्षक वाई अक्षए कुमार ने चोरी को रोकने और चोरों को पकड़ने के निर्देश दिये थे इस पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रूपेश कुमार डांडे के मार्ग दर्शन में साइब सेल वथाना विश्रामपुरी की सयुक्त टीम ने कार रवाई की पुलिस ने सभी जप्त बाइक के मालिकों के पता साजी के लिए सर्फ दीगत हाना को सूचना भेजी है चोरी के आरोपियों ने पुलिस की पूचताच में उडिसा सीमा से लगे क्षेत्रों के सापताहिक बजार एवं सुने मकानों से डूपलिकेट चाबी बनाकर मोटिसाइकल चोरी कर उडिसा में बेचना स्विकार किया पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार आरोपियों का विवरन रिटायर्ड शिक्षक और उनकी पत्नी ने लिया देहदान का फैसला 40 साल दी है शिक्षा के क्षेत्र में सेवा, जीवन में शिक्षा का महत्व अमूल्य है शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपुर्ण योगदान देने वाले सुभाष पांडे ने मरने के बाद भी स्वयम को शिक्षा के प्रती समर्पित करने का फैसला लिया है सूरजपुर के सेवानिवरिच शिक्षक जिन्होंने अपना 40 साल शिक्षा के क्षेत्र को दिया अब उन्होंने और उनकी पत्नी ने चिकित्सा कॉलेज के छात्रों के लिए देहदान करने का फैसला लिया है मिली जानकारी के अनुसार सूरजपुर जिले के पचिरा गाव में रहने वाले रिटायर शिक्षक सुभाश पांडे और उनकी पत्नी ज्यानवती पांडे ने अपनी मृत्यू के बाद देहदान करने का फैसला लिया है उनके इस फैसले ने समाज को एक नई प्रेरणा दी है शिक्षक सुभाश पांडे को बच्पन से ही पढ़ने में काफी रूची थी उन्होंने 1984 से 40 वर्ष तक शिक्षक के क्षेत्र में योगदान दिया और जन्वरी 2024 में रिटायर हुए उन्होंने अपनी 40 साल के सेवा के दोरान एक दिन भी छुटी नहीं ली और पूरी इमानदारी के साथ बच्चों को पढ़ाया शिक्षक के प्रती उनका समरपण ही है कि उन्होंने मरने के बाद मेडिकल कॉलेज अंबिकापूर को देहदान करने का फैसला लिया है शिक्षक सुभाष चंद्रपांडे ने बहुत पहले ही देहदान का फैसला कर लिया था पहले उनकी पत्नी इस फैसले से सहमत नहीं थी लेकिन अपने पती के द्रिल निश्चे को देखकर उन्होंने भी अपना विचार बदल लिया अब उनकी पत्नी ज्यानवती पांडे ने भी देहदान का फैसला लिया है उनकी दोनों बेटिया अपने माता पिता के इस फैसले पर गौरवानवित है साथ ही अगली बड़ी खबर सामने आई है बकरी के साथ रेप, चोरी की नियत से घुसे युवक ने चिलाने पर मरोड दी बकरी की गरदन चत्तीसगर के सूरजपुर जिले में बकरी के साथ अप्राकृतिक सेक्स का मामला सामने आया है आरोपी गिरफतार कर जेल भेज दिया गया है बताया जा रहा है कि आरोपी चोरी के इरादे से मतन दुकान में घुसा था वहां उसने बकरी के साथ सेक्स करने की सोची लेकिन इसी दौरान बकरी के चिलाने पर आरोपी ने गरदन मरोड कर उसे मार डाला युवक मामला बिश्रामपूर थानाक शेत्र का है पुलिस से मिली जानकारी के मताबिक बिश्रामपूर सापताहिक बजार में शिवननदनपूर निवासी जाहिद कुरेशी की मतन शाप है दुकान मालिक के मताबिक आठ अप्रेल की शाम वो अपनी दुकान में एक बकरा के साथ चार बकरियों को बांद कर घर गया था शाप का मालिक जब 9 अप्रेल की सुभा दुकान पहुँचा तो ताला तूटा पड़ा था अंदर जाकर देखा तो एक बकरी भी मरी पड़ी थी सीसी टीवी में एक युवक सबल से दुकान का ताला तोड़ कर घुस्ते साफ साफ दिख रहा था जाहिद ने घटना की रिपोर्ट थाने में दर्ज कर आए जाच शुरू करते ही पुलिस ने बकरी का पोस्ट मॉटम कराया पी एम रिपोर्ट में बकरी के साथ दुशकर्म होने और गले की हड़ी तूटने से मौत की जानकारी चिकित सकने दी तब सीसी टीवी फुटेज के आधार पर पुलिस ने युवक को गिरफतार कर लिया उसकी शिनाख्त फोकट पारा निवासी मुन्ना के रूप में हुई गिरफतार करने के बाद पूछताच में पुलिस के सामने युवक ने अपनी कर्तूत कबूलते हुए बताया की रात लगभग एक बजे चोरी की नियत से वो सबल लेकर मटन दुकान में घुसा था खबर सामने आई है मुश्किलों में फसे कवासी लखमा पी-म मोदी के खिलाफ विवादित बयान पर भाचपायों ने निर्वाचन आयोक से शिकायत चतीस गड़ में एक बार सियासी सरगर्मी बढ़ गई है बुधवार को बीजेपी का प्रतीनिधी मंडल मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्याले पहुँचा जहां उन्होंने बस्तर प्रत्याशी कवासी लखमा के खिलाफ शिकायत की है कवासी लखमा ने बीते दिनों चुनाव प्रचार के दोरान एक सभा में हलवी भाशा में कहा था कि कवासी लखमा जीतोर नरेंद्र मोदी ढोलतोर जिसका मतलब है कवासी लखमा जीतेगा और नरेंद्र मोदी मरेगा और खेल खत्म राम राम कवासी लख्मा के इस बयान के बाद भाजपा महामंत्री संजय श्रीवास्तव, विधायक मोतिलाल साहु और भाजपा मीडिया प्रभारी अमित चिम्ननी समेट कई नेता निर्वाचन कार्याले में शिकायत करने पहुँचे थे मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से शिकायत के दौरान प्रतीनिधी मंडल ने कहा कि प्रधान मंत्री के लिए बस्तर लोकसभा प्रत्याशी कवासी लख्मा ने विवादित बयान दिया है के खिलाफ FIR दर्ज करने की मांग की है। बीजेपी ने अपनी शिकायत में कॉंग्रेस प्रत्याशी कवासी लख्मा की उम्मीदवारी निरस्त करने की मांग की है। उनके इस बयान को लेकर मंतरी केदार कश्यप ने भी उन्हें चत्तीस गड़ का राहुल गांधी कहा था। पूर्वापकारी मंतरी कवासी लख्मा का कवासी चुनाव प्रचार के लिए बीजापूर जिले के कुट्रू गए थे। दिन भर प्रचार के बाद वे शाम को जिला मुख्याले लोट रहे थे। इसी बीच नैमेट गाव में उन्होंने ग्रामीनों से बातचीत करने चौपाल लगाई थी। जहां वे ग्रामीनों को बता रहे थे कि EVM मशीन में उन्हें किस तरह से वोट देना है। पहले चुलबुले अंदाज और फिर गोंडी बोली में कहा कि कवासी लखमा जीतोर, नरेंद्र मोधी धोलतोर और खेल खत्म राम राम। वहां मौजूद लोगों ने लखमा के इस बयान का विडियो बना लिया, जिसके बाद यह विडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है। वे अपने बयान को लेकर सुर्खियों में रह चुके हैं। आपको बता दें कि पूर्व आपकारी मंत्री कवासी लखमा कोंटा विधान सभा सीट से लगातार छे बार से विधायक हैं। अपकी बार कॉंग्रेस ने उन्हें बस्तर से लोगसभा प्रत्याशी बना कर चुनावी मैदान में उतारा है और वे पहली बार लोगसभा चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं इनके सबसे निकट्तम प्रतिदवंद्वी बीजेपी के महेश कश्यप है। साथ ही अगली बड़ी खबर सामने आई है। स्थानिय लोगों ने बताया कि बाइक सवार तीनों लोग बालको क्शेत्र के रहने वाले थे। वे किसी काम से दर्री की ओर जा रहे थे। इसी दौरान सामने से आ रहे हाईवा से उनकी भिलंत हो गई। टककर लगते ही तीनों सड़क पर जागिरे और हाईवा उन्हें कुचलता हुआ निकल गया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच गई है। हाथसा इतना जबरदस्त था कि एक व्यक्ती के शव के टुकडे टुकडे हो गए है। पुलिस ने तीनों शवों को कबजे में लेकर पोस्ट मोटम के लिए भेज दिया है। वहीं गुसाएं लोग सड़क पर देर रात तक चक्का जाम कर हंगामा करते रहे। लगभग 2-5 घंटे तक चक्का जाम चलता रहा। पुलिस प्रशासन और मृतक के परिजन के बीच मुआवजे के लिए बातचीत हुई जिसके बाद चक्का जाम खत्म हुआ। लोगों ने भारी वाहनों की आवाजाही पर कंट्रोल करने और ब्रेकर की मांग की। वहीं हाईवा चालक की गिरफतारी की मांग भी की गई। सडख हाथसे में बेलगरी निवासी माधव प्रसाद केवट पिता लक्षमन केवट 47 वर्ष केरेबंधा निवासी जगर साय केवट तिरपन वर्ष और सीतामडी निवासी लीलाधर केवट 45 वर्ष की जान गई ये तीनों बाइक में सवार होकर बालकों से कोर्बा सीतामडी वापस लोट रहे थे।